साथियो नवश्कार जी एस प्रपरटी में आपका स्वागत है मैं आपके लिए लेके आया हूँ जिले कटनी में 171 एकड जमीन जो लाल रोड से लगी हुई है ये लाल रोड है बढ़िया फ्रंट है रोड के दोनों तरब जमीन है ये सामने देख रहे है ये इसी जमीन का पार्ट है जिसमें तलाब बना हुआ है और बहुत ही बढ़िया खेती की जमीन है ये तलाब बना हुआ है और ये जमीन है अब देखें ये अपन इसमें दो मंदिर भी बने हुए है भगवान के दो मंदिर लवक कटनी सहर से 22 किलो मीटर पर ये जमीन है जिला एकनी तैसील बढ़वारा कि यह जमीन है ग्राम बर्चे का यह जमीन है 171 एकर खेती की बढ़ियां जमीन तीन फसली जमीन है रूट के दोनों तरफ जमीन के बीच से रूट गई हुई है यह मकान बना हुआ है गवसाला बनी हुई है और मकान भी बना हुआ है यह गवसाला है यह देखिए जहां तक आपकी नजर जा रही है पूरी जमीन है तारबाड़ी लगी हुई है यह गवसाला देख रहे हैं आप लोग इस जमीन में बारा बोर हैं कुवा है और सिचाई के लिए नहर का भी साधन है बहुत ही उपजाव जमीन है तीन फसली जमीन है यह मकान भी ठहरने के लिए बना हुआ है बहुत बढ़िया मकान है पुराने जमाने वाले यह देखिए मैं आपको जमीन में लेके चलता हूं कुछ आम बहरा के जाड़ भी लगे हुए हैं और मैं आपको जमीन में लेके चलता हूं यह देखिए बहुत प्लेन जमीन है बंधिया बनी हुई है और यह नहर जैसे की देख पा रहे हैं जमीन के अंदर से नहर पर्सनल नहर पर्सनल तलाब है और बारा बूर है खुआ भी बना हुआ है और नहर का भी साधन है सिचाई के लिए यह देखिए सामने खुआ बना हुआ है बिजली का साधन है खुद की डीपी लगी हुई है पुरी प्लेन जमीन है 171 एकड़ जमीन है तीन फसली जमीन है धान गेहूं और गर्मी की फसल भी ले सकते हैं लाइट का भी साधन है बारा बोर करार रखे हैं इन्होंने अदोमट मिट्टी है बढ़ियां सांदार धान बहुत बढ़ियां होती है इस जमीन पे गेहूं बहुत बढ़ियां होता है और सुबिधा नुसार आप गर्मी की फसल भी लगा सकते हैं देखिए बढ़ियां प्लेन जमीन एक चक पूरा तारवाड़ी है और एक चक जमीन है 171 एकड़ी है जहां तक आपकी नजर जा रही है देखिए पूरी प्लेन जमीन है जिन साथियों को खेती के लिए 100 से उपर जमीन चाहिए कटनी सहर से मातर 22 किलोमीटर है मेन हाइवे से धाई किलोमीटर पर ये जमीन है जिन साथियों को खेती की जमीन चाहिए क्रपया संपर्क करें आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद